हेलो दोस्तों, जय श्री कृष्णा। दोस्तों, video को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करती हैं कि comment में ओम नमः शिवाय, जय श्री कृष्ण ज़रूर लिखें ताकि आपकी भगवान जी हर मनोकामना पूरी करें। तो दोस्तों, आज की video है बेटा और बेटी होने के लक्षणों के ऊपर। दोस्तों, जब एक महिला की प्रेगनेंसी कंफर्म होती है, जब वो माँ बन जाती हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा खुशी होती है, लेकिन साथ साथ गर्भवती महिलाओं को सबसे ज़्यादा उत्सुकता भी होती है होने वाले बच्चे को लेकर कि हमारा नन्ना मुन्ना प्यारा सा जो बेबी आने वाला है वो लड़का होगा या फिर लड़की होगी। तो एक गर्भवती महिला की उत्सुकता कम हो सके तो आज मैं इस video में आप लोगों से काफ़ी लक्षण शेयर करना चाहती हूँ जो मुझ में देखने को मिले थे बेटा होने के टाइम पर और काफ़ी महिलाओं में भी देखने को मिले हैं। और ऐसे लक्षण जो लड़का लड़की होने के सबसे ज़्यादा सही माने जाते हैं, उन लक्षणों के बारे में इस video में आपसे चर्चा की जाएगी। दोस्तों, मैं आपको ये भी बताऊंगी, ये लक्षण अगर आप में थोड़े से भी नज़र आ जाते हैं लड़का के या फिर लड़की के, तो आपके कितने परसेंट चांसेस बनते हैं। सारी जानकारी इस video के अंदर आपको मिल जाएगी। तो प्लीज़ आप video को पूरा ज़रूर देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए और आपके जितने डाउट हैं लड़का लड़की होने के लक्षणों को लेकर वो सारे क्लियर हो जाएं। दोस्तों, video बनाने का मतलब सिर्फ आपको सही जानकारी देना है, ठीक है। जेंडर सिलेक्शन को बढ़ावा देना हमारा उद्देश्य बिल्कुल भी नहीं है। तो चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही video को लाइक कर लें और सब्सक्राइब जब आप करते हैं तो साथ आपको बेल आइकन भी दिखती है पास में, उसे दबाकर ऑल बटन पर ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली videos की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। तो चलिए जान लेते हैं पहले लक्षण के बारे में। तो दोस्तों, सबसे जो पहला लक्षण है वो ये है कि अगर गर्भावस्था के दौरान गर्भवती महिलाओं को खुजली बहुत ज़्यादा होती है तो ऐसे में ये लड़का होने की निशानी होती है। अब देखिए, pregnancy में क्या होता है कि काफ़ी महिलाओं को खुजली की प्रॉब्लम हो जाती है, ईचिंग प्रॉब्लम ड्यूरिंग pregnancy काफ़ी महिलाओं हो जाती है। लेकिन ऐसा माना जाता है कि अगर खुजली ज़्यादा होती है, चाहे पेट पर होती है या फिर हाथ पैरों पे होती है, तो लड़का होने के संकेत होते हैं। अगर खुजली कम होती है या फिर बिल्कुल भी नहीं होती है गर्भावस्था के दौरान तो ये लड़की होने के संकेत होते हैं। अब दोस्तों, हम आपको ये बताएंगे कि आखिर खुजली क्यों होती है, ये भी जानना आपके लिए ज़रूरी है। साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि क्या ये लक्षण हंड्रेड परसेंट वर्क करता है या फिर नहीं, तो इसलिए आप video को पूरा देखिएगा। पहले जान लेते हैं दूसरे लक्षण के बारे में, उसके बाद आपको ये भी बताएंगे कि ये लक्षण कितना वर्क करते हैं। दोस्तों, दूसरा जो लक्षण है वो ये है कि अगर आपकी नाभि जो रेखा है, नाभि लाइन बनती है ना, जिसे हम प्रेगनेंसी लाइन बोलते हैं, पेट पर बनती है, छाती से लेकर नीचे तक बनती है, नाभि के निचले हिस्से तक रहती है, तो दोस्तों उसे प्रेगनेंसी लाइन भी बोला जाता है। दोस्तों, माना जाता है कि अगर गर्भावस्था के दौरान गर्भवती स्त्रियों के पेट पर जो नाभि लाइन बनती है, नाभि रेखा बनती है, वो एकदम गहरी काली होती है, तो ऐसे में लड़का होने के संकेत होते हैं, और लाइट कलर की दिखती है तो ऐसे में लड़की होने के सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं।
तो दोस्तों, अब बात ये करते हैं सबसे पहले लक्षण की, जो मैंने आपको बताया था खुजली वाला। क्या वो लक्षण 100% तक वर्क करता है या फिर नहीं, चलिए जानते हैं। दोस्तों, प्रेगनेंसी का जब तीसरा तिमाही यानी कि सातवां, आठवां, नौवां महीना जब आपका स्टार्ट होता है तो आपका पेट काफ़ी बड़ा आपको दिखाई देता है। क्यों बड़ा दिखाई देता है? क्योंकि लगभग उसमें बेबी की ग्रोथ पूरी हो चुकी होती है, बेबी का विकास पूरा हो चुका होता है। और पेट जब बढ़ता है, पेट का आकार बढ़ता है तो उसमें बहुत ज़्यादा खिंचाव आता है। खिंचाव आने की वजह से उसमें बहुत ज़्यादा रूखापन आता है, ड्राइनेस आ जाती है। और जब ड्राइनेस आ जाती है तो जाहिर सी बात है दोस्तों, आपको खुजली की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। ज़्यादातर गर्भवती महिलाओं को पेट पेट पर सबसे ज़्यादा खुजली होती है। वो इसीलिए होती है क्योंकि उसमें खिंचाव आ जाता है, बहुत ज़्यादा रूखापन आ जाता है खिंचाव होने की वजह से, क्योंकि पेट बढ़ता है इसी वजह से खुजली होती है, जो कि एक नॉर्मल बात है। इससे बचने के लिए आप कुछ टिप्स फॉलो कर सकती हैं, जैसे कि आपको जहाँ खुजली होती है वहाँ आप मॉइस्चराइज़ करके रखिए। आप जैतून का तेल लगा सकती हैं, नारियल का तेल लगा सकती हैं, बॉडी लोशन का भी यूज़ कर सकती हैं, या फिर आपके घर में अगर एलोवेरा है तो वो आप ज़रूर लगाइएगा, बहुत ही आराम भी देता है और खुजली भी आपको थोड़ी कम होगी। तो दोस्तों, मैंने इसका मुख्य कारण आपको बता दिया है। दूसरा लक्षण आपको बताया था नाभि लाइन वाला। देखिए, नाभि लाइन काली क्यों होती है? क्योंकि मेलेनिन नाम का हार्मोन्स जिन महिलाओं में ज़्यादा बढ़ जाता है उसी वजह से आपकी नाभि जो लाइन होती है वो डार्क काली हो जाती है। और दोस्तों, जिन महिलाओं में मेलेनिन की मात्रा कम होती है, मेलेनिन नाम का जो हार्मोन्स रिलीज होता है उसकी मात्रा अगर आपकी बॉडी में कम है तो जाहिर सी बात है आपकी जो नाभि लाइन है वो आपको डार्क कलर की नहीं दिखेगी, मतलब आपको लाइट कलर की नज़र आएगी। तो ये दोनों जो लक्षण मैंने आप लोगों से शेयर किए हैं ये सिर्फ और सिर्फ हमारे हार्मोन्स के ऊपर डिपेंड होते हैं। तो दोस्तों, मैं आपसे बस इतना कहना चाहती हूँ कि लड़का लड़की होने का कोई भी लक्षण 100% तक वर्क नहीं करता है, क्योंकि इनका कोई भी साइंटिफिकली प्रूफ नहीं है कि अगर आप में ये लक्षण दिख जाएं तो लड़का ही होगा या फिर लड़की होगी, ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं होता है। सिर्फ गर्भवती महिला अपनी उत्सुकता को कम कर सकती है, थोड़ा सा गैस कर सकती है और कुछ नहीं। तो मैं एक बात आपसे और ज़रूर कहना चाहूँगी कि आप कभी भी इन लक्षणों पे भरोसा ना करें, सिर्फ अपनी प्रेगनेंसी पे फोकस करें, अच्छी डाइट लें ताकि आपका होने वाला बच्चा बेटा हो या फिर बेटी हो, आपकी संतान है, बस एकदम हेल्दी पैदा हो, ठीक है। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट video में। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में किसी और topic पर।